नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल report panda में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा post office senior citizen scheme 2024 के बारे में। दोस्तों, post office की सबसे पॉपुलर स्कीम जिसका नाम है senior citizen saving scheme. दोस्तों, इस स्कीम में आपको केवल एक बार में ही पैसा जमा करना है और इस जमा पैसा के ऊपर आपको हर तीन तीन महीने पर यानी क्वार्टरली आपको ब्याज के तौर पर आपको पैसा मिलेगा। मतलब कि दोस्तों, इस स्कीम में जमा पैसा के ऊपर क्वार्टरली आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं post office senior citizen scheme का क्राइटेरिया क्या है, इस स्कीम में कौन लोग पैसा निवेश कर सकते हैं यानी जमा कर सकते हैं, क्या होगा इस स्कीम में निवेश करने के लिए age limit, post office senior citizen scheme में इंटरेस्ट रेट क्या है अभी लेटेस्ट, senior citizen scheme के ऊपर टैक्स में बेनिफिट मिलेगी कि नहीं मिलेगी, टीडीएस कितना कटेगा और दोस्तों post office में इस स्कीम को लेने के लिए कैसे हमको आवेदन करना होगा, क्या डॉक्यूमेंट्स देना होगा। जी हाँ दोस्तों, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम से जुड़ी सारी जानकारी मैं आपको विस्तार से फटाफट बता देता हूँ। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल report panda को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहूँ। और दोस्तों, अगर आप भी इस स्कीम का लाभ लेना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, post office की सीनियर सिटीजन स्कीम वरिष्ठ नागरिकों के लिए है। post office की इस स्कीम में बैंक की फिक्स्ड डिपॉजिट से ज़्यादा ब्याज मिलता है। वरिष्ठ नागरिकों के लिए post office की यह स्कीम सबसे सुरक्षित निवेश का जरिया है। इस स्कीम के तहत पाँच साल के लिए पैसा निवेश किया जा सकता है और मैच्योरिटी के बाद इस स्कीम को तीन साल के लिए और आप एक्सटेंड कर सकते हैं यानी बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अब जान लेते हैं post office की इस स्कीम को कौन-कौन लोग ले सकते हैं, क्या है क्राइटेरिया। तो दोस्तों, वरिष्ठ नागरिक रिटायरमेंट के बाद SCSS अकाउंट को खोल सकते हैं, जिसका एज 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के बाद अकाउंट खोला जा सकता है। इवन VRS लेने वाला व्यक्ति जो कि 55 ईयर से ऊपर है और 60, 60 ईयर से कम है, वो भी इस अकाउंट को खोल सकता है। दोस्तों, इस अकाउंट यानी एसएससी अकाउंट की मैच्योरिटी पीरियड पाँच साल की होती है। मिनिमम अमाउंट आप इस स्कीम में हज़ार रुपये से आप स्टार्ट कर सकते हैं। Maximum amount thirty lakhs as a single account, अगर जॉइंट ओपन करते हैं तो मैक्सिमम अकाउंट सिक्सटी लैक्स। इस अकाउंट को नगद और चेक के जरिए खोला जा सकता है, लेकिन दोस्तों याद रखें कि एक लाख रुपए तक अकाउंट खोलने के लिए कैश देना जरूरी है, तभी आप इस अकाउंट को खोल सकते हैं। अगर आप एक लाख रुपए से अधिक रकम से आप अकाउंट खोलना चाहते हैं तो चेक देना अनिवार्य है। अब जान लेते हैं सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में कितना खाता खोल सकते हैं। तो दोस्तों, वरिष्ठ नागरिक एक से अधिक अकाउंट खोल सकते हैं, पति या पत्नी दोनों एक साथ जॉइंट अकाउंट खोल सकते हैं।
जॉइंट अकाउंट होने की स्थिति में पहला व्यक्ति ही निवेशक माना जाएगा जब प्राइमरी। हालांकि SCSS के तहत जितने भी अकाउंट खोले गए हैं उन सभी अकाउंट में कुल थर्टी लाख रुपए से अधिक आप जमा नहीं कर सकते। मतलब सभी अकाउंट को मिलाकर कुल थर्टी लाख रुपए से ज़्यादा की रकम जमा नहीं हो सकती, भले ही चाहे कि जितना अकाउंट खोले गया हो। एसएससी को एक post office से दूसरे post office में ट्रांसफ़र कर सकते हैं ईजिली। इस स्कीम को एक साल बाद बंद करने पर जमा रकम पर आपको 1.5% का आपको प्री क्लोजर चार्ज लगेगा और अगर आप दो साल बाद बंद करते हैं तो 1% का आपको चार्ज देना पड़ेगा। दोस्तों अब जान लेते हैं कि post office SCSS interest rate 2024 latest. तो दोस्तों post office की senior citizen saving scheme account के ऊपर अभी सालाना 8.2% फीसदी का ब्याज मिल रहा है। दोस्तों अब जान लेते हैं कि अगर कोई व्यक्ति 5 लाख जमा करता है या फिर 10 लाख या 15 लाख या 30 लाख, तब उसको क्वार्टरली इंटरेस्ट कितना मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर बताता हूँ। अगर कोई व्यक्ति 5 लाख रुपया जमा करता है 5 साल के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलेगा दस हज़ार दो सौ पचास रुपया। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति 10 लाख रुपया जमा करता है 5 ईयर्स के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को बीस हज़ार पाँच सौ रुपया मिलेगा क्वार्टरली इंटरेस्ट। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति 15 लाख रुपया जमा करता है 5 ईयर्स के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को मिलेगा तीस हज़ार सात सौ पचास रुपया क्वार्टरली इंटरेस्ट। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति 30 लाख जमा करता है 5 ईयर्स के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को मिलेगा क्वार्टरली इंटरेस्ट 61,500 रुपीज़। दोस्तों अब जानते हैं TDS and tax saving के बारे में। तो दोस्तों एसएससी अकाउंट आप ओपन करते हैं तो आपको टैक्स में बेनिफिट मिलेगी अंडर सेक्शन एटी सी डेढ़ लाख रुपए तक आप बचा सकते हैं। TDS is applicable on, on interest earn in a single financial year. अगर आपका TDS fifty thousand rupees से ज़्यादा है आपका टीडीएस बन रहा है in a single financial year, तब आपका टीडीएस कटेगा। दोस्तों अब जान लेते हैं कि how to open senior citizen saving scheme account and what are the documents required. तो दोस्तों senior citizen saving scheme open करने के लिए आप कोई भी visit, just visit your nearest bank branch या post office ब्रांच, वहाँ पे एक फॉर्म लीजिए, फॉर्म फिल करके आप डॉक्यूमेंट्स में आपको Aadhaar card, PAN card, two passport size photograph आप जमा कर दे, आपका एसएससी अकाउंट खुल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जानकारी आपके लिए वैल्यूएबल होगी। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के बीच। कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल report panda को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।